मैंने शुरुवात में भी कहा कि कल ही नेताओं से मुलाकात हो गई केंद्रिय कर्मचारियों के दस साल में पहली बार कल ही केंद्रिय कैबिनिट ने आनन फानन में मंजूरी दे दी कल ही मंत्री साब ने अश्विनी विष्णव ने सामने आकर एलान कर दिया कि अब यूपीएस होगा यूनिफाइड पेंशन स्कीम होगी सब काम कल हो गए दस साल में एक भी मीटिंग नहीं हुई देड़ साल से वो फाइनेंस सेक्रेटरी की अध्यक्षता में जो मीटिंग थी उसका कुछ अता पता नहीं था तो अगर खड़गे साब यह कह रहे हैं कि चुनावी है घलत कह रहे हैं कि देखे गरिवा जी अब विशे बहुत अच्छा उठाती है लेकिन तर्क जो है कॉंग्रेस प्रवक्ता के आभाव में तर्क जो है कॉंग्रेसी वाली रखने लगती हैं तो सबसे पहले तो अप्रेल 2023 में इस कमिटी का गठन हुआ था आज से लगभग 17 महीने पहले इस कमि राजनीति का विशे बनाते तो इलेक्शन के पहले जल्दी से आनन फानन में किसी तरह मार्च में यह स्कीम लागू होती है यह स्कीम जो है आर्थिक विवेक पूर्णता का परीचे है इस सरकार की और यह दिखाता है कि कॉंग्रेस की जो वित्तिय अव्यवारिक्ता है जह जहां जहां राजिक करने को उनको मिलता है वहां वहां आर्थिक अराजिकता फैलाते हैं उसके अतरिक्ट भी एक तरीका होता है जिससे कि आप जन कल्यान कर सके लोगों को सुरक्षा और सम्मान दे सके और वित्तिय जो फिसकल पूर्डेंस है उसको मेंटेन कर सके तो मेरे जो UPS है ये एक कमाल का अल्टरनेटिव है NPS की तुलना में देखिए OPS जो है 2004 में वो आउटडेटेड हो गया था हलाकि वो प्रस्तावित था कि वो हटाये जाए उसका जो अल्टरनेटिव था NPS लागू हुआ था मनमोहन सिंग के समय में और यहां तक कि मनमोहन सिंग ने 2006- सरकारों को खट तक लिखा था कि आप नए pension scheme में जो है आ जाएं क्योंकि पुरानी scheme जो है अन्वाइबल है अब यह Congress Party जो है इसका केवल दो देश है जातिगत विभाजन देश में और आर्थी करा जगता तो सुभावी के यह उपोस करेंगे लेकिन आपको जो है मतलब यह नहीं कहना चाहिए कि रातो रात यह हो गया सरकार ऐसे काम नहीं करती है तो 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 यहां से यह साबित हुआ कि जो दस साल से national pension scheme इस देश में थी वो disaster थी कि डिजास्टर नहीं थी कि आपको समझना होगा कि दोनों चीज़ों का हित रखना दोनों हितों का दोनों एस्पेक्स को ध्यान में रखना पड़ता है एक जो है employees अगर किसी वजह से NPS में असुरक्षित फील कर रहे थे तो उसका एक बेटर alternative हमने प्रदान किया है और कोई भी चीज़ों का बयान नहीं होती है अगर इन पहतर विकल्प है आप सुनिए भी एक सेकंड टीवी सो मनाथन फाइनेंस सेकरेटी उस रख थे जब समीती आपने बनाई आज की तारीख में वो क्याबिनेट सचेव हैं उन्होंने कहा कि NPS की तुलना में UPS 99% बेहतर है यानि कि 99% कामिया थी NPS में ने तो कोई देखे किसी भी कोई भी चीज़ जो है कोई भी नीती पर्मनेंट नहीं होती है अगर उसमें सुधार की आवशकता है तो निश्चित रूप से सुधार की जाएगी लेकिन वो सुधार जो है राजनीतिक म महसूस हो रहा था कि कुछ असुरक्षा लोग महसूस कर रहे थे उसमें स्पेशली जो 40% अमाउंट जो एन्यूटी में निवेशित होता था उससे जो है पर एक एक जो फिक्स्ट अमाउंट था वो नहीं मिल पाता था लोगों को तो निश्चित रूप से UPS नोसका मुझे कोई चीज लगे कि हम सुधार कर सकते हैं अगर आज हमें लगे हमाज सुधार करेंगे अब तिभी सर यह सरकार की यह सरकार की प्रेरुगेटिव है जब हमें लगा कि एक आल Communist आज है विकल्फ है और जब प्रिछ आहीं अगर को आने वाले समय में यदि स्टेट को बीच बीच में माठोकी अब आप खर्चों की बात देखिए 800 करोर आप ने खुद कहा कि NPS से UPS में जो आएंगे उसमें एक सरकार का खर्चा 800 करोर को होगा और इस वक्त पहले साल के सालाना इंप्लिमेंटेशन में लगबख 6250 करोर है ठीक है और ये बजट के अंदर अबज़ोब होगा इसकी तुलना में अगर आप OPS की मांग को देखें जो राज्य सरकारे कॉंग्रिस में वापस OPS में जा रहे थी उनको पता भी नहीं है कि इस वक्त कितना खर्चा होना था उसमें और अगर सभी विपक्ष की सरकारे जाती लगबख 40,000 करोर से उपर साल का खर्चा होता इसका केवल एक ही अर्थ था कि जो आर्थिक राजगता आप करनाटिक में देख रहे हैं वही विपक्ष अपने सार और सारे राजगों में दिखाती और बेसिकली वह भविश्च में भारत को जो आने वाले जिनरेशन से उसको महताज करती हैं नाम यह तो बदला तहिन आर्थिक राजगता कॉंग्रेस कर रही है कि नहीं कमला का त्रिपार्टी बता देंगे नाम बदल दिया NPS OPS UPS एत्स बाई एली पेंशन वह बड़ाकर 60% कर दी He तो यह बूद आर्थिक राजगता रो यह बिस में दोनों का का कॉंट्रिबुशन हों ऐसे बूम बांपिंशन होगा ओ पी नहींसने वह फिश्णम individual का contribution zero था इसमें दस प्रतिशत contribution इंडिविज्वल का होगा और अठारा पॉइंट अठारा त्शमलव 5 प्रतिशत सरकार को होगा वो दस प्रतिशत सरकार ने अपना खर्च है सरकार ने खर्च बढ़ाया और वह रिक्ता और आर्थिक विवेक पूर्णता के निए वो NPS से डिफरेंस हुआ है आप कंफ्यूज हो रही है OPS में प्रावधान था ही नहीं पूरा contribution जो था सरकार का था NPS में 10 प्रतिशत individual का था 14 प्रतिशत सरकार का था उस 14 प्रतिशत को हमने 18.5 परसेंट किया है OPS से इसकी कोई तुलना ही नहीं है OPS आर्थिक और व्यवारिक्ता की और देश को ले जा रहा था यह स्कीम जो है आर्थिक विवेक पूर्णता का प्रिचे तो जो मैंने सवाल उठाया तो हिन कि ये विवेक पूर्ण जो निर्णे है ये दस साल तक लंबित रहा ना ये 240 के बाद आया ना ये सवाल जब हमें सुधार लगा कि आज एक आल्टरनेटिव है हम जल्दबाजी में दूसरों की प्रेशर में नहीं करते हैं यही सवाल तारीक कब बताओगे तो हर विशे पर हम पर पूछा जाता है कि आर्टिकल 370 अब तक क्यों नहीं अटा रहे थे जिस दिन किया अब